पाकिस्तान ने नियंतर रेखा पर आतंखियों की ताकत बढ़ाना शुरू किया कहा सेना के अधिकारियों ने अनुचे 370 खत्म करने का कश्मीरी पंडितों ने किया स्वागत घरवापसी का सपना होगा पूरा दूसरे दिन भी तारबंदी की गृफ में रहा मंदिरों का शहर चुराहों मुहलों में सुरक्षा कर्मियों की तैनाती और अब समाचार विस्तार से देश के विभाजन के बाद जम्मो कश्मीर में बसे पश्चमी पाकिस्तानी रिफ्यूजियों में दो परधान मंत्री भी रहे लेकिन वो रिफ्यूजियों को जम्मो कश्मीर की नागरिकता दिलाने में सफल नहीं रहे रिफ्यूजी नागरिकता के लिए संगर्श करते रहे अब करिब साथ दशक बाद रिफ्यूजी का धबा हट गया है देश विभाजन के समय डॉक्टर मनमोहन सिंग और इंद्र कुमार गुजराल पश्चमी पाकिस्तान से आये और पंजाब में बस गए बाद में परधान मंत्री पद तक पहुंचे लेकिन जम्मो कर्ष्चमी में पाकिस्तान रिफ्यूजी के स्तिती इतनी विप्रीट रही कि उन्हें विधान सबावे पंचायतों में वول डालने का अधीकार नहीं दिला सके पाकिस्तानी रिफ्यूजीयों को नागरिक्ता दिलाने के लिए गुलाम नभी आजाद के मुख्यमंती रहते आम सहमती बनाने के परियास किये गए लेकिन सफलता नहीं मिली पूर परधान मंतरी मनमोहन सिंग ने करीब एक दशक पहले जम्मू में एक रहरी में कहा था कि मैं पश्चमी पाकिस्तान से आया था देश के परधान मंतरी पत तक पहुँचा लेकिन जम्मू कश्वी में बसे पश्चमी पाकिस्तान के रफीजियों को नागरिकता का दिकार नहीं है इस बारे में पार्टियों को सोचना चाहिए दो बार पैंथर्स पार्टि के परधान बलवन सिंग नगोटियां ने विधान सभा में प्राइवर्ट मेंबर बिल पश्चमी पाकिस्तान के रफीजियों को नागरिकता का दिकार दिलाने के लिए पेश किया लेकिन नेशनल कॉन्फरेंस और पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टि ने कड़ा विरोध जताया बताते हैं कि वश उन्निस सो संतारीस में पश्चमी पाकिस्तान से आये ये लोग पंजाब की तरफ जा रहे थे लेकिन नेशनल कॉन्फरेंस के संस्थापक शेख मुहमद अब्दुल्ला के आशवासनों के बाद ये ही ठहर गए और रिफ्यूजी बन कर रह गए उस समय आशवासन देया गया कि उन्हें जम्मु कश्मीर की नागरिकता का अधिकार मिल जाएगा लेकिन कुछ नहीं हुआ अब मोदी सरकार के फैसले से करिब एक लाग से अधिक रिफ्यूजियों को नागरिकता का अधिकार मिलेगा पाकिस्तान ने पिछले कुछ दिनों में नियंतर रेखा के साथ बनाए गए लॉंचिक पैड पर आतंक्यों की ताकत बढ़ाना शुरू कर दी है जम्मु कश्मीर में गुजपैड कराने के परयाज भी तेज कर दिये गए है जम्मु पुंच राजोरी और अब कश्मीर की सिवाव पर संगश विराम का आलवंगन किया जा रहा है बिना उकसावे की गोलिवारी की आड में आतंक्यों की गुजपैड कराने की कोशिश हो रही है केंदरी ग्रह मंतरी अमिश शाह दौरा राजसवा में पारित किये गए जम्मु कश्मीर वे लद्दा को केंदर शासित परदेश का प्रस्ताव मंजूर कर लिये जाने के बाद उत्तरी कमान के जनरल कमांडर इंचीफ लेफटन जनरल रनभीर सिंग ने आज शिनगर में कोर ग्रूप आफ इंटेलिजन्स एंड सक्योर्टी एजन्सियों की बैठिक बुलाई और उन्हें सतरक रहने को कहा उन्हें सीमा पर भी चोकसी बढ़ने के निदेश दिये सैने सूतरों ने कहा कि कश्मीर में बदले समीकरन के बीच पाकिस्तान यहां शांती का माहुल बिगारने के लिए बड़ी वारदात को अंजाम दे सकता है उन्हें कहा कि नियंतर रेखा से सटे पाकिस्तान के इलाके में आत्रगवादियों की संक्या बढ़ाई गई है इन्हें किसी न किसी तरहें जमो कश्मीर में परवेश करवाने का परयास किया जाएगा हाला कि लेटरेंज जनरल ने इस बैठक में ये संकेद भी दिये कि पाकिस्तान ने अपनी इसी मंच्छा को पूरा करने के लिए नियंतर रेखा वे अंतर राश्य सीमा पर गोली बारी तेस कर दी है सेना ने कहा कि वो पाकिस्तान के हर नापाक साज़िश का मुह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है उधंपुर्स्तित सेना के एधिकारिये दोरा जारी एक प्रेस विकिप्ति के अनुसार लेफटरेंज जनरल सिंग ने यह भी कहा कि राज्य में शांती और सीमा पर सुरक्षा सुनिशित करने के लिए आवाशक व्यवस्ता की गई है जम्मो कश्मीर को दो भागों में विवाजित कर लद्दाख और जम्मो कश्मीर को केंदर शासित परदेश बनाने वे अनुशे 370 और 35 एको खत्म करने का कश्मीरी पंडितों है पनुन कश्मीर के परधान विरेंदर रेना ने कहा कि ये दिन एतिहासिक है ऐसे दिन जीवन में कभी कभी ही आते हैं जब तारीक ही बदल जाती है ऐसा ही आज हुआ सही माइने में कश्मीरी पंडितों के लिए असली आजादी का दिन है कश्मीर में एक ऐसा निजाम था जो कश्मीर से पलायन करने के 30 साल बाद कश्मीरी पंडितों को आज असल अजादी मिली है अब जमु कश्मीर में एक विधान एक निशान होगा आज नए यूग की शुरुआत हुई है और इंडिया कश्मीरी यूद समाज के अध्यक्ष पंडित एके भटने कहा कि अनुशेत दिन्भी पुलीस प्रशासन द्वारा लगाईगी पाबंदियां जारी रही पुराने शहर की हर एक गली के बाहर सुरक्षा कर्मियों ने तार बंदी कर लोगों की आवाजाही को पून रूप से रोक लिया है बिन अठोस कारण के किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं दी करना पड़ा यात्री वाहन उपलग ना होने से लोग अपना सामान स्वेम उठाकर रवाना होते हुए देखे गए मोबाईल इंटरनेट अभी भी बंद है और प्रशासन ने एहतियात के तोर पर स्कूल कॉलेजों को भी बंद रखा है इसी के साथ अभी तक एपुलिट मे इतना ही दीजे इजाज़त और देखते रही हो फोर युवाइस नमस्कार